नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपके साथ वायु प्रदूषण के बारे में विस्तार से बात करने वाली हूँ। इसके साथ ही आज मैं आपको वायु प्रदूषण से बचने के लिए कुछ उपाय भी बताऊंगी। शहर में बढ़ता प्रदूषण कई बीमारियों के साथ आता है। सिर्फ बीमारियां ही नहीं, देखा जाए तो विश्व के लिए भी यह एक समस्या बन गया है। जब वातावरण में नुकसानदायक पदार्थों जैसे कि गैस, कण और जैविक अणु की मात्रा काफ़ी ज़्यादा हो जाती है ना, तो उस स्थिति को वायु प्रदूषण या फिर air pollution कहा जाता है। वायु प्रदूषण जो है वो बहुत सारे कारणों से हो सकता है, जैसे कि अक्सर लोग खाना बनाने के लिए लकड़ियों का इस्तेमाल करते हैं। उनके लकड़ी के जलाने का असर वातावरण पर भी पड़ता है और वह ज़्यादा खराब हो जाता है। इस तरह से वायु प्रदूषण को बढ़ाने में लकड़ी को जलाना भी शामिल होता है। इसके अलावा आज के दौर में लोग गाड़ियों का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा करते हैं। इन गाड़ियों से निकलने वाला धुआं वायु प्रदूषण को बढ़ाता है और वातावरण को भी खराब करता है। वहीं दोस्तों, फैक्ट्रियों का विकास लगभग सभी जगह हो गया है। आप किसी भी शहर में जाएं, वहां पर आपको एक या दो फैक्ट्रीज देखने को मिल ही जाएंगी। एक और जहां फैक्ट्रियां देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, वहीं दूसरी ओर इन फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं वायु प्रदूषण को भी काफ़ी हद तक बढ़ाता है। इसके अलावा जब किसानों की फसलें खराब हो जाती हैं ना, तब वे इन फसलों को जलाते हैं। ये फसलें भी वातावरण को प्रदूषित करती हैं और वायु प्रदूषण का कारण बनती हैं दोस्तों। वहीं वायु प्रदूषण के बढ़ने में प्लास्टिक जैसे पदार्थों को जलाना भी शामिल होता है दोस्तों। दोस्तों, वायु प्रदूषण से बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं आपको, जैसे कि वायु प्रदूषण की वजह से दिल की बीमारी होने की संभावना भी काफ़ी बढ़ जाती है। वायु प्रदूषण से लोगों को दिल के दौरे पड़ने, कोरोनरी धमनी रोग, दिल के वॉल्व में ब्लॉकेज इत्यादि हो सकते हैं। चूँकि वायु प्रदूषण वातावरण की हवा को प्रदूषित करती है, इसी कारण जब लोग सांस लेते हैं तो उनके शरीर में खराब हवा जाती है, जिसकी वजह से उनके फेफड़े भी खराब हो जाते हैं दोस्तों। वहीं ऐसे बहुत सारे मामले सामने आते हैं जिनमें कि किडनी की बीमारी भी वायु प्रदूषण से हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, वायु प्रदूषण हवा को काफ़ी प्रदूषित कर देता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिसकी वजह से लोगों को सांस लेने में तकलीफ का सामना करना पड़ता है। air pollution से ज़्यादातर लोगों को अस्थमा की बीमारी भी हो जाती है।
वहीं दोस्तों, पहले की तुलना में लोगों के जीने की औसतन उम्र में भी कमी आई है। इसकी कमी का भी प्रमुख कारण वायु प्रदूषण का बढ़ना ही है दोस्तों। वहीं वायु प्रदूषण की वजह से लोगों को मानसिक समस्याएं जैसे कि चक्कर आना, मेमोरी कमज़ोर होना इत्यादि भी हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूँ कि आप वायु प्रदूषण से कैसे बच सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, वायु प्रदूषण से बचने के लिए घर से बाहर निकलते समय pollution मास्क पहनकर ही निकलें। ओके फ्रेंड्स, वहीं दोस्तों, pollution बढ़ने पर घर में एयर प्योरीफायर का इस्तेमाल भी कीजिए। इसके अलावा शरीर को डिटॉक्स करने के लिए आप अदरक, नींबू और शहद की चाय बनाकर पीजिए। यह जो चाय है ना, वो आपके शरीर को डिटॉक्स करेगी और आपकी प्रतिरक्षा को बढ़ाने में भी मदद करेगी दोस्तों, क्योंकि इस चाय में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो आपके शरीर में जमा होने वाली गंदगी का सफाया करते हैं दोस्तों। दोस्तों, सबसे आसान तरीका है कि आप अपने शरीर को डिटॉक्स करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी भी पिएं और चाहें तो आप तुलसी के रस को पानी में मिलाकर पी सकते हैं, इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा गुड़, मुलैठी की चाय, हल्दी वाला दूध पीने से भी आपको प्रदूषण से बचने में मदद मिल सकती है दोस्तों। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमें। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।